गुद्वार्णिंग गुद्वार्णिंग सू लेट्स बेगिन देए सर कव्मेंट ने हाइवे और एरपोर्ट के टेंडर के लिए खबर भुजवाई है इन दोनों प्रजेक्ट्स में से एरपोर्ट का प्रजेक्ट बहता रहा है सर No, no, I think highway is a better project क्योंकि उसमें हमें experience भी है यह हमारे लिए एक नया challenge होगा अगर हमें airport project मिलता है तो हमारी company profile से इसको फाइदा होगा पर highway में ज्यादा profit है You don't know the profit in airport I support for airport sir I do sir Even I Highway वाला project बहतर है sir Me too Sir, decision is yours Please take a call Good morning sir Good morning Thank you हम यह discuss कर रहे हैं कि highway project बहतर है या airport आपका क्या कहना है sir Damn Yes sir What? Damn क्यों? Sir, वो करनाटक में केसार है तोगा भद्रा है और एक है हाँ, लिंगन मक्की हाल मटी, हारंगी, हेमावती, कोदसली वानी विलास सागर, शांती सागर, बसल सागर, रिनुका सागर हरिद्रा, राजा लक्षमन गोड़ा, कन्वा, कद्रा, भद्रा, सुपह टोटल, वहां सत्रा मेजर डैम्स है पर हमारी कंपनी ये डैम बनाएं इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि हम गवर्मेंट को एक प्रपोजल भीज़ें बट वाई? Life saviour Life saviour? For whom? Farmers इवेंट करने वाला किसान और उसकी फसल है The farmer is the first scientist अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा तो invention कैसे करेगा? पर हमारी कंपनी को इस प्रोजेक्ट से कोई फाइदा नहीं होगा हाँ मैं समझता हूँ हम बिजनेस कर रहे हैं और पैसा कमाना हमारा मकसद है पर हम हर बिजनेस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हर इंसान जो खाना कहा रहा है वो उन किसानों का करजदार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया तो हम लोग जिन्दा नहीं बचेंगे अगर आजकर हम देखें तो किसान का हल म्यूजियम में नज़र आता है लेकिन जो डाम हम बनाएंगे वो हर उस किसान के जिन्दगी में एक बदलाव लाएगा जो साल में एक बार फसल उगाने के लिए अपनी पूरी जान लगा कर मेहनत करता है इससे उनके खेतों को पूरे साल तक भर पूर पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इससे रिलेटिट सारे डॉकिमन्स रेडी है बेटी तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करना मैंने भगवान की 21 अगर बत्ती जला कर आर्टी की है तुम फर्स क्लास से पास होगी पास होने का भी डाउट है फर्स क्लास की बात कर रहे हैं बाप और बेटी दोनों एक जैसे ओ माई सन पुट सम्मोर धूट माक्स और ज्याद आएगे जरूर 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 एक भी दिन मैंने इस लड़की को बढ़ते वो नहीं देगा और ना ही कभी इसके हाथों में मैंने किताब देखी है तो ये पास कैसे हो जाएगी जैसे हर साल पास होती है वैसे है रिजल्ट आगया क्या अरे पेरी बेटी का रिजल्ट आया क्या अरे बेटी तुम फर्स क्लास से पास हो जाएग ये कैसे हो सकता है हाई साल कब हम ही जीतेंगे माँ जरूर ये मैच्पिक्सिंग है अभी तो तुझे संभालने के लिए तेरे पापा खड़े है यहां पर एक दिन कोई दूसरा लड़का जब तेरी लगाम खीचेगा तब तुझे पता चलेगा पापा देखू ना पापा ही वो लड़का लेकर आएंगे जो पेरी लगाम खीचेगा देखेंगे देखेंगे वो तुम्हें पूलों का हाल पहताएगा या फिर लगाएगा एक खीचके पापा हमें ममी की जरूरत है क्या ऐसा क्या नहीं जरूरत है अगर आप कहें तो शकल देखिए है अपनी दूसरी शादी करेंगे अए तू मेरी सौतन लाएगी दंद देखांगे देखांगे लो जी जादी आ गए जी जी नमस्ते है आगरे हैं सब चीत रहे हैं आप हैंस देखेंगे अब आप आगए है ना शादी में रॉनक आजाईगी हम तो शादी की रस्में होते ही यहां से चले जाएंगे आप और आपकी बहनी आपर पस्ताइब आओ अंदर चले और तुभी समालो सब का चलो आओ अंदर चले तैयारी कितनी अच्छी की है ना नॉट बैज एंग्लिश वाली नानी जी सो नाइस उसे लामस्ते ओ जी ओ और यह सारी समाला कितना मुश्कल होता है यह नो नानी जी जूस मुश्क पिलाने के लिए मैं हूँ ना लाओ लाओ उचे दो जाओ जूस पियो के नो थे हैंक्यू जाओ जाओ जिस टेल मी वेर इस अवर एनीमी यावर हां कहां है दिखने रहे है ओ तो आ गई वह दादी दिखो आगे कादू की तरहां ओ दुलायर रानी ह नानी मैं तो चीक हूँ आप भी बहुत अच्छी होंगी ना और ये तो एक्टम मस्त होगी वैसे मैंने एक उर्टी उर्टी ख़बर सुनी है ओ विंड म्यूस नाई एर म्यूस प्रोसीड मैंने सुना है कि इस बार पर तुमने फर्स क्लास से पास क्या मैं यस कोली के लिए सेंचूरी मारना कोई बड़ी बात नहीं वैसे ही कीथा के लिए फर्स क्लास कोई बड़ी बात नहीं मैं रव्ली शाही फर्सर आती हूँ रहने दो किस्मत अच्छी है और कुछ नहीं 誉! इस चमत ठरनी होगी ही क्योंकि ये तो सिर्फ पास होती है हलो भाले ही मैं सर्फास होती हूँ पर मेरी पसंद हमेशा एक नंबर की होती है मेरा होने वाला पती फॉरन में रहता है राज कुमारो जैसी शान है उसकी इसलिए मेरी शादी के दूंग धड़ा के से हो रही है है ना रे इतना भी क्या दिखावा करना पता है अपनी पोती के लिए में कैसा लड़का ढूंद कर लाओंगी जब उसकी एंट्री होगी ब्लास्ट होगा उसके आने पर भगवाल खुद बैंड बजब जाएंगे वो बादलों पर लिखकर मेरी पोती को लेड़ बिजबी की तरह पुरे आस्मान में चपकेगा तुफान की तरह आस्मान चीर करा कि तरह प्रव प्रव भाइंगे की तरह आस्मान चीर का कि ऊखकेगा अचाँ झाल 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 कैसे कर लेते हो जो पूरी जिन्दगी लोगों की सेवा करने में निकाल देते हैं आपके हाथ धरती मा को नमन करने के लिए ही उठने चाहिए आप मुझे बस आशिरवाद दीजिए चाचा वही मेरे लिए काफी है हाथ आपके है हमारा आशिरवाद तुबहरे साथ है अरे तू लाए गया तू लाए गया पेंट बजारे पेंट बजाए जटी नमस्ते अरे बहल गाड़ी तो बड़ी अच्छी चलाते हो और तू हैंसम भी बहुत हो थांक यू आलाइक यू आटिटूड देखो वो कितना हैंसम है तादी हाई आरे हाई हाई अंकल ये क्या हाई अंटी हाई तुम अकेरे आये हो दापाजी कहा है यहीं तो है आरे वो रहा देखो ना मेरे पती को बिलकुल राज कुमार लग रहा है करना देख ले। पंचा अपनी बंड़ी के सामने हीरो गिरी दिखा रहा है किया मैं में चलिए आप अंदा चलिए कि आकर मुझे बाम लगा थे आप अंदा तो चलिए भीजवाता हुआ कि आप अच्छी नाम का इस लड़कों ने दिल पर मेरे नाम का टाटू बनाए या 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 पर तुमने अपना नाम नहीं बताया सरसों का साग ओहो तुम वेज़ीटेरियन हो खाने के लिए वेज़ीटेरियन हो तो सिर पे चड़े तो छिराना भी आता है या बाद माई दूसरों के हाथों से खाना मुझे बहुत अचा रखता है मैंने किसी को बोलते हुए सुना था कि मैं बिल्कुल पंदर जैसे दिखते हो जैसे को तैसा गाओं की लड़का इतनी आसानी से नहीं बढ़ती है बस अगर इस लड़की का बैंड नहीं बजा है त बहुत क्यों चो पीछे से फटी हुई सारी है लेकिन अच्छी लग रही है तू क्यों तितली बना हुए है रहे अजी जी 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 तू उसे देकर तितली की तरह पड़ पड़ा रहा है कैसी लगी वो मार चो बन कर चले हैंसे सही लग रही ती यार देखो अगर तुम किसी हांसम लड़के से शादी करोगी न तो जब देखो वो दूसरी लड़कियों को देखेगा और हम लोगों को उसके पीछे अगर किसी ठीटा क्लड़के से शादी करते हैं तो उसकी रानी बन कर रहेंगे और वो हमारे आगे पीछे जोरू का गुलाम बन कर घुमेंगे अरे वो देख तेरा होने माला पती किसी और के नेटवर्क को फोलो कर रहा है कुछ लड़किया पॉप सॉंग की तरह होती हैं जिने हम सुनकर भूल जाते हैं कुछ लड़किया रैप सॉंग की तरह होती हैं जिनने सुनते सुनते भूल जाते हैं, लेकिन आपको तो हम कभी कभी सुनते हैं, अलका यागनी की तरह, पर याद हमेशा रहे जाती है, वो तो बहुत फ्लॉट कर रहा है उससे, भूलो उसे बहुत मैं जाए, भाई, डायलोग सही से बोला ना मैंने, मुझ बन कर और पीछे प्ली, अफ्लेड़ीन के लिया और इस प्ली देख करांछांचा कया वेसा करते जा जाकि में हु यह नहींकि बताया तुमने, अन्यों बताकर मैं ह। अगर नहीं बताया तो मैं शादी नहीं करूंगा मुझे क्या लेणा तुम शादी करो या ना करो मुझे कोई फरक नहीं पढ़ता समझे लेख ले ना भाई, भाई, भाई मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है, तुने मुझे क्यों अपने बीच में फसा कर रखा है, सीधा जाकर खुदी बात कर लेना, देख यार, तू पूछेगा तो कोई कुछ नहीं कहेगा, क्योंकि तुछ दूला है, मैं पूछूँगा तो जूते क्योंकि तुने पाई मैं फसितना प्रहता है, यार जिए जासेंकि यार, पुला है भाई मितवाई, चरभ्वादी पाने प्रया जिए लाई, भाई वो आई आपको गाउं घुमना था, मैं जा रहा हूँ, चलना है क्या? हाँ चलते हैं, यहाँ दाल नहीं गलने वाली, चलो आँ चलिए उपर की पाड़ी से देखेंगे तो हमारा गाउं बहुत ही सुद्ध रुखो एक मिनट तो सारे लोगों का ध्यान किस पर होना चाहिए तुछ पर ही होना चाहिए तो तू सलमान खन की तरह डोले शोली दिखा कर क्यों गूम रहा है ऐसे तो सब्सक्राब तेरी तरफ देखेंगे ना, मेरी तरफ कौन देखेंगा बता I will lose my attention, you know competition ज्यादा होगी तो ही लोग तेरी कदर करेंगे I mean तेरी बॉड़ी क्या खराब है, क्या कमाल की बॉड़ी है वाट फिसीक तो दिखा ना, show your biceps, show your sexy thighs मस कर यार, अब तो शर्मारी है जिसने की शरम उसके भूटे करम में भाई, ध्यान रख, attention seeking is important सुन, अगर शादी से पहले तुने अपनी ताकत नहीं दिखाई तो शादी के बाद तेरी बीवी कंट्रोल में रखेगी तुझे अचा, अचा, अरे यार, तो के, आज तुने मेरी आँके खोल दी, अब तु देखता जा बस, अब से मैं से अंडर वेर पहन करी हुआ यह इना बाद, तो लग जा काम पर, तू इसे क्या देख रहा है पाद, पाद, थाइस, थाइस, थाइस... चलो फड़िये, पाद, चल तहén सेक्सी थाइस, कैसे है, और चला आजपर तो शेक्षा कै πटीगि। अरे ओ बवकूफ, ये सब क्या पहन रखा है तुने फैशन दादी, फैशन, देखो तू, आग लगे तेरे ऐसे फैशन को, जा पहले जाकर ठांके कपड़े पहनदा, अपनी पल्स चेक करने की उम्रा में हमारी पल्स आपको समझ में नहीं आएंगी, रहने हैं जीजे, आप ओल्ड बोड़ी, आउच, ओ, सॉरी, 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 प्रॉब्लम, वाव, यू लगे त, यस अफकोर्स, किन आ जच इट, प्लीज, कुल, इस साइड, आमेजें, कैसे बनाएं, डेली, 200, पुश अप्स, 100, बाइस, और अब मैं थाइस पर काम करने वाला हूँ, सॉ नाइस, थाइस ना, बहुत नॉटी हो, मुझे बाद में मिल हेई, बेबे, लेट्स, डू, पुश अप्स, मुझे बाद में मिलना, कॉराटे, कुंफू, सब एक ही बार में सिखा दूँगी, ओके, बस कहीं का, चलो, दोके बस, पर मैंने क्या किया, मैं यहां पर आपको अपना गाउं दिखाने के लिए ले आए था, लेकिन आप तो ट्रेकर चलाते हैं, चलाते हैं, इतनी दूर निकला है, इतनी दूर निकला है, रको, रको, वहाँ, दाडू, अरे, कौन है रिवो, रंगा दादा है, चलो, जाते हैं, जाते हैं, जाते हैं, यह रंगा दादा, एक किसान है, लेकिन बात क्या है, हम किसानों को तो इसी तरह मरना है, इसी तरह? यह, यह क्या कहरे हो तुम लोग, हम खेतों के लिए लोन लेते हैं, तीन सालों से ना तो बारिश हुए और ना ही भसल, बैंक वाले एक के बाद एक नोटिस पे नोटिस बेज़ते जा रहे हैं, और शर्म के बारे हर किसान को मजबूर नहीं फैसला करना पड़ता, उसे आप रख लीजे दाजा जी, अरे भाईया, आप इस साल तो इनका कर्ज चुका देंगे, लेकिन अगले साल फिर से बारिश नहीं हुई तो, यहां लटकने के सिवा कोई चारा नहीं बचेगा इनके पास, इस परिशानी का कोई और हल तो, पानी, हां भीया, जब हमें बारिश के पानी से फर्क नहीं पड़ेगा, जब इन खेतों में नदी का पानी आ जाएगा, हमारी परिशानी भी दूर हो जाएगी, अगर हमें भरपूर पानी मिले तो, हम साल में दो बार फसल उगा सकते हैं, तो फिर हमें लोल लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, किसान सारा कर्ज अपनी कमाई से चुका देगी, वाँ भरवान, ए, चल उठा, उठी है रंगा दादा, रंगा दादा, आप किसमत वाले हैं, जो भाईया ने आपकी जान बचा ली, भाईया, यह आपके पैसे, चलते हैं भाईया, अजा, आपके पैसे, तुम्हे साडी पहनते हुए देख रहे थे, तुम परदा बंद करके साडी नहीं पहन सकती थी? बिल्कुल सही, ढककन खुला रहेगा तो, बिल्जी की क्या गलती है, क्यो शुटत? बेशरम कहीं के बेशरमी की सारी हदिर मार करते हैं रुज़र बंगा था तुम नो उन्होंने सब देख लिया क्या आरे तो देखाई होगा ना और तुमने मैंने कुछ नहीं देखा जी तो उसके लिए बाद में मिलना बाद में वो क्यों बदमाश बड़े भोले बन रहे हो भोला बेबी मैं क्या भी भोला बंद रहा था बाद में मिलना मुझे चलो रहे तुमसे भी बाद में मिलना चक्कर क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा है पर टाइम तो बताए है नहीं भाईया हा बोलो खाना त्यार है अभी आया जिखाना, ने वाली देखा है, बहुत अच्छी है तुटी पहने है तेन चार के थे तब की पूटो है? यह वाली देख समय तो कितनी खूपसुरी तेली नगेस भी अची है, ना? बहुत आख सुपर है हुआ पूल को फोट करना है इस वरत को अटे करना हान नहीं है इचाल वाहा, हाथ में ताजे लड़ू और खुद बासी लड़ू क्या बोला? बासी लड़ू और क्या? एई, लोग गीता, लड़ू खाएगी तुझे भी तुभी खाले, ये ले चल सॉरी सॉरी कबसे मेरे तिल को घूरी जा रहा है? चे, तीन बार उसे मेरा तिल देखा जैसे को तैसा क्या मतलब? हम भी उसे छुपकर नहाते हुए देखें क्या तुप, शर्म हाया है या नहीं? लड़का इतना हैंसम है इसलिए मैंने बोला ठीक है तो भी बोल, करना क्या है? अपने लड़कों से कहेंगे, उसे अच्छा सबक सिखाएं हजार उपए लगेंगे? ठीक है भगरा कौन है? आरिया मुश्किल है? क्यो? भूल जाओ आरिया को, उससे पंगा लिया तो हमारी बेंड बजा देगा? जाने दो, करते तो पांच अजार उपए लेती पांच अजार? आपने मेरी बेहन की याद दिला दी, जो मेले में गुम हो गए थी मैं ये काम करूंगा, चाहे मुझे जान की बाजी लगानी पड़े ये एक भाई की शबत है तू भी शबत लेता हूँ यहाँ सो रहा है, अभी मज़ाएगा तू इस वक्त यहाँ क्या कर रहा है? ब्रो मुझे मेरे कमरे में नीन नहीं आ रही थी मैं यहाँ तेरे पास सो जाऊं क्या? नहीं नहीं, तू मेरे साथ नहीं सो सकता है पूरी रात यहाँ आमां टांगे मारते फिरता है आजा मेरे साथ सोजा भाई ए चुपकर सोजा पर देख जिसका मुटा का हुआ ना भाई है जाओ ठीक तम जाओ जाओ कहीं मरना जाए पर किसने मारा मुझे बहुत बारा मंदे पर अप्र भावू नियुक्त जल्दी बताओ क्या हुआ हमने उसे बहुत मारा तुम्हें मारा उसे सिर्फ मारा नहीं तोड़कर आगे क्या मारा इसको मारा इसको मारा नाच क्यों रहे हो बे बहुत आवाज आ रही है नाचो नाचो वैसे मैं उसे डर क्यों रही थी लगता है इनोने उसे मारा नहीं एक काम दिया था वह भी मन लगा कर नहीं किया यह इस सरकारी काम है जो बन लगा कर रहे है हमारी गलती नहीं है इस बार गलती नहीं होनी चाहिए सुन इस बार गलती नहीं होनी चाहिए इस बार गलती नहीं होनी चाहिए तो यहां है यह भाई भाई अभी तु फिर से आ गिया थोड़ा उदर हो जा मैं यहीं सो जाऊंगा मुझे अकले सोने में डब रहा है प्लीज भाई ठीक है सोजा दुबारा वहां मत आना तो तू भी यहीं सोजा ना अच्छा रहने दें अकला ही सो जाऊंगा क्या सिर्दर्द है यहार वह देख वहां सो रहा है वह ठीक है आप चाहिए अगर हिम्माद है तो मुझे सामने आकल बारू ना अगर मुझे गुसा गया ना तो मैं बहुत रहूंगा तीन दिन तक नहीं उठेगा आप वो क्या क्या रहे हो दो भी कितरा दो दिया उसे हमने सच्छी बाबा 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 इदरा मुझे भी जल्दी करो ना यह क्या था वो तो सही सलामत घूम रहा है हो तो प्रची भी एळामत अत्व टीयिकी करना जओ भी चैना मुझे मेरे वो जाओ मुझे मिर समsnे म्मा प्रची उस तुम यहां क्या कर रहने हूं? ओई गोर्खा, गोर्खा, सर मेरादिरे गरते अंदर? स्पेशल ड्यूटी मेरी भी मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है दाल काली नहीं है, सर मा कस्ताम, स्पेशल ड्यूटी भनाऊ मेरी भी, मेरी कहां सीखा तुमने महंदी लगा ना आची है ना सूपर गीता कम हीर आओ सिड़ाँ सिड़ाँ क्या हो अधादी सी कितनी अच्छी लगाई है ना इसमें तू भी लगवाले ने रुक लगवाले महंदी लगाओ इसे अरे लगाओ यह देख क्यों ने रहा है देख ने रहा है क्या अभी भी नहीं दिखा यह वो फैन बंद करना सीड़ी हवा आरे है महंदी कराब हो रही है सॉरी प्लीज आज का दिन आज के दिन का कब से इतजा था मुझे आज आया है तो तकलीफ हो रहे है हलो हलो क्या है यह सब अंकल बेटी की शादी आपने खुशी-खुशी कर दी और अब आप लोग बच्चों की तरह रोते जा रहे हैं मैंने इसे अपने हाथों से पाला है और अब यह मुझे छोड़ कर जा रही है तो दुख तो होगा न ऐसे कैसे विदा कर दूँ क्या अंकल आंटी भी तो अपना घर छोड़ के आई थी आपकी ममी भी तो घर छोड़ के आई थी न यह मत सोचिए कि आपकी बेटी दूर जा रही है तो आपका रिष्टा तूट जाएगा यह सिर्फ इस घर से दूर जा रही है आप लोगों के दिल से नहीं पती के घर में चावल के बरतन को गिरा कर अंदर जाते हुए हर लड़की के मन में एक अजीब सा डर होता है अंकल और इसलिए मुझे लगता है माबाप को उसके अंदर एक आत्म विश्वास भर के देजना चाहिए उसे आशिरवाद देना चाहिए कि वो जिस घर में जा रही है वहां हस्ते हस्ते चली जाए बलकि उन्हें उसे ये समझाना चाहिए कि सहनशीलता सबसे बड़ा गुन है आपकी हिम्मत उसके लिए सबसे बड़ा तौफा होगी आपका आशिरवाद ही इसके परिवार में सुख लाएगा हमेशा खुश रहना मेरी बच्ची सुपब बिल्कुत सही कहा तुमने बेटा बले ही तुम हमसे उम्र में छोटे हो पर तुम्हारी बातों ने हमारे दिल को जीत लिया शब्दी नहीं बचे यह ऐसा पल होता है जब शादी का घर एकदम कुमसम सा हो जाता है पर तुमने हम जैसे मादा पिता को आज हमारी जिम्मेदारियों का एहसास करा दिया है मुझे गर्व है तुम्हारे मादा पिता पर जिन्होंने तुम्हें ऐसे संसकार दिये तुम कहां से हो गेटा मेंगलूरू सर यह रहा मेरा कार्ट ओ, MK Constructions सुना है मैंने हमेशा खुश रहा तुम कहां से हाइवे और एरपोर्ट के टेंडर के लिए खबर विजवाई है इन दोनों प्रोजेक्ट्स में से एरपोर्ट का प्रोजेक्ट बहता रहा सा नो, नो, I think हाइवे इस बेटर प्रोजेक्ट क्योंकि उसमें हमें एक्सपिरियेंस भी है यह हमारे लिए एक निया चालेंज होगा अगर हमें एरपोर्ट प्रोजेक्ट मिलता है तो हमारी कंपनी प्रोफाइल से इसको फाइदा होगा पर हाइवे में ज्यादा प्रोफित है यू दोन नो दे प्रोफित इन एरपोर्ट हाँ बिलकुल, I support for airport, सर I do, sir Even I Highway वाला प्रोजेक्ट बेहतर है, sir Me too, me too Sir, decision is yours, please take a call Good morning, sir Good morning Thank you हम यह डिसकोस कर रहे हैं कि Highway project बेहतर है या एरपोर्ट आपका क्या केना है, sir Damn Yes, sir, but Damn, क्यों? Sir, वो करनाटक में केसार है, तोंका भद्रा है और एक है, हाँ, लिंगन मक्की जब भी हम बड़े-बड़े inventors की बात करते हैं, तो हवाई जहाद साटलाइट और बिजली inventory करने वालों की बात होती हैं, लेकिन मेरा मानना है, सबसे बड़ा invention और उसे invent करने वाला किसान और उसकी वसल है अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा तो इन्वेंशन कैसे करेगा पर हमारे कंपनी को इस प्रोजेक्ट से कोई फाइदा नहीं होगा हाँ मैं समझता हूँ हम बिजनस कर रहे हैं और पैसा कमाना हमारा मकसद है पर हम हर बिजनस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हर इंसान जो खाना कहा रहा है वो उन किसानों का करजदार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया थो हम लोग जिन्दा नहीं बचेंगे अगर आजकर हम देखें तो किसान का हल म्यूजियम में नज़र आता है लेकिन जो डाम हम बनाएंगे वो हर उस किसान के जिन्दगी में एक बदलाव लाएगा जो साल में एक बार फसल उगाने के लिए अपनी पूरी जान लगा कर मेहनत करता है इससे उनके खेतों को पूरे साल तक भर पूर पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इससे रिलेटड सारे डॉकिमन्स रेडी है हलो जिस जमीन पर हम मलेशन कंपनी के साथ मिलकर केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थी सरकार ने वहाँ डैम बनाने की परमिशन दे दी है अगर उसे रोकने के लिए मैं अपनी पावर का इस्तेमाल करूँगा मीडिया वाले हंगा मागड़ा कर देंगे तो ये मामला तुम ही संभालो ठीक है वह भी होना प्रजेक पुरा हो जाने के बाद ही हम सब ये रहा मेरा विजिटिंग कार्ड एसी रूम में आराम से बैटकर सडके और बिल्लिंग्स बनाने की बज़ा आए जिस जगे पर हम केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते हो मेरे अंदर जरा भी शराफत और सेंशीलता नहीं है अगर तुम मुझसे भीड़े तो तुम्हें मार पीट के हास्पिटल पहुंचाने की बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलोग पहुंचा दूंगा थोड़ा बहुत दर लगा की नहीं लगा है टेक केर टेक की बार प्रमार दूंगा ध है कौन है बे तो जिसे तुने कार्ड दिया उनका विजिटिंग कार्ड हूं कर दो कर दो जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाए और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज्जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यूवराज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है मुझे तेरी आखों में डर नसरा आ रहा है अगर मेरी बात नहीं मानी तो बहुत मारूंगी मा मैं यह नहीं करूंगी मैं तेरे पापा की तरह तेरी हर बात नहीं मानने वाली तुझे बैंगलूरू में ही रहना होगा और होस्टल में रहकर पढ़ाई करनी होगी पापा लक्ष्मी क्या कराबी है इस जुके में बताईए ये बच्ची भी तो पिछले दो सालों से अपने माता पिता से दूर होस्टल में रह रही है ना और सुन अगर तो बिना वज़े यहां वहां शहर में घुमी न तो तेरी टांगे तोड़ दूगी लक्ष्मी जब तक इसका मन यहां नहीं लग जाता तब तक हम कुछ दिन पैंगलोरू में ही रह लें आप जाएए यहां से आपके मज़े से ही इतनी भी गड़ गई है ऐसी बात नहीं है मा जी मा पापा प्लीज मुझे अपने साथ ले चलिए मा जी मा जी मा जी मा हलो हलो श्ष्ष 몇 का उत्या क्या हो मा तुझे मेरा इस शेर में बिल्कुल मन नहीं लग रहा ना ही कॉलेज में और ना ही हॉस्टिल में मैं घर वापस जाना चाहती हूँ शुरू शुरू में सबको ऐसा लगता है पर धीरे धीरे आदत हो जाती है चल चल के सोते हैं तुम जाओ मैं आती हूँ पार्या क्या सोच रहे हो बेटा कुछ नहीं पापा बस वो डाम प्रोशेक के बारे में सोच रहा था इतना मत सोचा करो बेटा इंज्वाई और लाइफ इस पार्टी टाइम मैं पापा मैंने लाइफ में पार्टी वाटी बहुत कर ली आपको नहीं लगता कि आप थोड़ा सीरियस हो जाना चाहिए ठीक है आप जाने दू वैसे तुम तो शादी में गए थे ना ए पापा ए अरे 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 को लोको सुनो तो सही मैंने अपनी पूरी जिंदगी बस काम करने में लिकाल दी और इस पीच तुम सारे बच्चे कब बड़े हो गए मुझे पता भी नहीं चला इस बात का मुझे कोई दुख नहीं क्योंकि मुझे अच्छी तरह पता था कि जो मैं न जी पाया वो जिंदगी मेरा बेटा जरू है हर किसी की जिंदगी में अपनी खुशिया होती है और अपने कम भी होते हैं लेकिन बेटा मैंने जिंदगी की जो खुशिया मिस की चाहूंगा उन्हें तुम जीओ पापा हर पिता अपने बेटे से हमेशा कहता है कि पढ़ो और काम करो लेकिन एक आप हैं कि मुझे जिं क्यों बे शादी हो गई तो दोस्त को भूल गया है बहुत मज़े कर रहा है काए के मज़े तुझे क्या मता मेरी हाई ठीक हो भाबी थांक यू वैसे आप कैसे है ठीक हो जी रही हूं इनकी क्रिपासे कितनी चूटी है यह यह सुनना मुझे तेरी एक हेल्प चाहिए थी तु जान नहीं चाहिए यह बस गीता का नाबर चाहिए यह यह लो अभी तो तू मेरे लिए जान देने वाला था ना तू मेरे बीवी को जानता नहीं है वो दिखती बंदी है लेकिन अंदर से एक दम बंदा है क्या मतलब मैं उसके सभाव की बात कर रहा था बहुत बड़ी कुशिश करता हूँ है सुनो क्या है नहीं कुछ ने चलट जाए यहां से तुझे यहां पर किस ने बुलाया है नैना हां बोलो मुझे गीता का नंबर दो किस लिए है उसकी कॉलर टुन मुझे चेक करनी है तुमें इससे क्या तुम बस नंबर दो ठीक है तो अंदर अख ल तुमें शादी में मेरे साथ रोमांस करना चाहिए था पर तुम दूसरी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहे थे फ्लर्ट वो क्या होता है बेबी आच्छा चूटे मकार कहीं के उसका नंबर चाहिए दू नंबर बेबी नंबर में अपने लिए नहीं भाई के लिए नंबर मिला क्या मिला तो दे ना इसे मिक्सी में केला पीस ते कोई बात यार बीवी ने मारा है ना उसका हाथ बंता है तुझके मैं किसी को नहीं बताऊंगा तू उसका नंबर देना यार पीस उसने मुझे कई दिनों तक पीटा तेरी वज़े से आज भी पीटा गया है यार नंबर देना पीज आए मिल सकता सम्झा क्या करूं मैं यहां तो मेरा पिलकुल मन नहीं लग रहा है आरिया को कॉल करूं क्या हाँ लगा की देखती हूँ अबे क्या है उसका नंबर देना प्रीज नहीं मैंने प्रीज यार हाँ अलो कौन है तुटू ए अरे देना यारे चोड़ना मैं नहीं दे सकता प्रीज यार किसका फोन था थू थू किया चारू वो कौन है ए लीना तुमारा ही नंबर है न तुमने फोन किया है क्या मैं ही हूँ अज तुमें मेरी यार कैसे आ गई वो मुझे तुमारी चोटी सी हेल्प चाहिए थी हाँ ओके मैं तुमारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ दो गंटे रुको मैं फ्लाइट पकड़कर आता हूँ ने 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 ऐसा मत करना मत करना मतलब मैं बेंगलूरू में हूँ बेंगलूरू में हूँ हाई गीता वाट अ सप्राइज मैंने तो सोचा ही नहीं था तुम मुझे फोन करोगी मुझे तो लगा था कि तुम मुझे भूल गई होगी शुक्र है कि तुम्हारे पास मेरा नंबर था मैंने तो एक्सपेक्टी नहीं गार चाहिए, तुम कहीं जाना चाहती हो क्या, तुम बाइप पर चलते हैं ना, करार या यह तो बात ही नहीं कर रही है, यार, अच्छा, कॉलेज में सब ठीक तो है ना, किसी रिष्टेदार के घर पे रुकी हो क्या, अच्छा तो पी जी में रुकी होई हो, वो मतलब अरे, तुम भी कुछ बोलो ना, मैं अकेला ही कबसे बगबग किये जा रहा हूँ, लोग सोचेंगे मैं टपोरी हूँ टपोरी मतलब? चलो, शुकर है कि मूँ तो खोला, सवाल पूझने के लिए इस है, टपोरी मतलब मैं ओ, अच्छा सुनो, हम दोनों आटो में चल सकते हैं मैंने लोगों को पीछे बैठ कर बहुत कुछ करते हुए देखा है, पर तुम दोनों तो एकदम चुप-चाप बैठे हो, शायद गाना अच्छा नहीं लग रहा है कम ऑन, इंजॉए दे मिजग, यह ौ यहाँ, तेरा है होना, तुझको अपना है माना वा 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 वा, भा बैया जीग, क्या गाना चला है, सुपब, I love you थेंक्यू, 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 मैं ऐसे गाने आप जयसे आशिकों के लिए ही लगाता हूं एई, फोरोो atac, right, Allez ऊथ्यवा लग्äारे मैंने को है आउटो, left subscribers, stop gisya. आशिक जिलेए हैं क्यों? हम तुझे भाई सपरी भाहनें जैसे नहीं लग रहे हैं? वाला आजेशीवाला. ज्किर्चесड wykon always. क्या बात कर रही हैं, मैडम? इसमें गुस्सा बाली क्या बात है? लगता है लड़कियों को टाइंग पे आना आता ही नहीं है मुझे तो दस बज़े आने को का और खुद अभी तक गायब है मेरे साथ खेल रहा है तू, रोक एक मिनट अब मैं समझ गया, तू पक्का चीटियों की रानी ही होगी तभी लड़के से इतना दूर भाग रही है अगर मेरा गैस सही है, तो तुम्हारा नाम गीता ही होगा बाइ, चलो अच्छा है, तुम हस भी सकती है अब चले हेलो मैडम, ये आटो और बस का चक्कर रोज रोज नहीं चलेगा और इस बाइक को मीलो खींच-खींच कर मैं अपनी टांगे नहीं तुड़वा सकता प्लीज बैट जाओ, एक्सिदेंट भी हो जाए, मैं ब्रेक नहीं लगाऊंगा मदर प्रॉमिस अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तो मैं पहले ही बता दूँगा इतना तो भरोसा करो यार फ्रेंड? हाँ, फ्रेंड ओनली फ्रेंड? फ्रेंड फ्रेंड, ओनली फ्रेंड चलो मान तो गई तुम तो ऐसे डरी हैं जैसे बच्चे पहली बार जूले पर बैठने से डरते हैं लोग देखेंगे तो सोचेंगे मैं तुम्हें किड्नाप कर रहा हूँ देखो मैं तुम्हें एक इंच भी टच नहीं करूँगा प्लीज आराम से बैठ जाओ अरे यार पहले तो उसने भाव ही नहीं दिया फिर उसने कहा फ्रेंड बाद में बनेगी गर्ल्फरेंड और आखिर में बनेगी वाइफ फिर होगी जंड लाइफ यार तु कुछ भी बकवास करते हैं चुबे अबे तु इन बीवियों को जानता नहीं है अगर मान लो खाते हुए मुँ में बाल आ गया तो हमने पूछ लिया कि कैसे तो बने हवा में ऊड़कर आ गया होगा निकाल के खालो ना चुब चब और जब हम काम से घर वापस आया अगर उन्होंने हमारे कपड़ों पर बाल देख लिया ना तो कोई बारिश नहीं आएगी कोई हवा नहीं आएगी सीथे आंधी तूपान आ जाएगा ये बीविया ना बनाई ही भगवाने हमें पीस पीस कर मारने के लिए अगर मैं पीम बन गया ना तो ये शादी का सिया पाई बैंक करा दूगा बस चुप करा बीवियो के बार में ऐसा मत बोल लड़किया ही घर को रोशन करती है तुन्हें वो गाना नहीं सुना क्या लड़किया ही घर का स्लीची राज स्टॉप कितनी देर से बहुत टाइम हो गया तुससे अच्छा तो दोस्त होगी नहीं सकता थैंक्यू देखो चलता हूँ ख्याल रखना चलता हूँ भाई भाई बाई बाई बेस्ट अब लग आते रहना बेबी बोलो बेबी सुरो देखो तो आसमान कितना अच्छा लग रहा है अच्छा कहा हम किसानों के लिए हमारे खेत ही हमारी जिंदगी है जो डैम आप यहां बनवा रहे हैं उससे हमारे जिंदगी फिर से रोशन हो जाएगी आप हमारी जिंदगी में भगवान बन कर आए हम आपके एकसान मन्द है ये आप कैसी बाते कर रही हैं ये तो मेरा फर्ज है आपकी तरक्की होगी तो मुझे कुशी होगी मैंने डिसाइड किया है ये पूरा डैम प्रोजेक्ट मेरा बेटा रखो देखेगा और मिनिस्टर बार बार फोन किये जा रहा है बहुत बार फोन कर चुका है भाई आदे बार बात कर दे नहीं तो गरबर हो जाएगी और उसको मैं जवाब क्या दू कि हम उससे पिट कर आए हैं एक एक को देख लेंगे भाई जिनकी वज़े से ये हालत भी है उस डैम प्रोजेक्ट को तो मैं किसी भी तरह रोक कर रहूँगा अब तक तो ये काम उस मिनिस्टर का काम था लेकिन आज से मेरा काम है तू प्लैन बना जल्दे ऐसे अचानक कैसे आना हुआ आने से पहले फोन भी नहीं किया बस बेटी से मिलने कमन हुआ तो आ गया कुछ खास नहीं आप एक बार चरके फैक्टरी देख लेते तो अच्छा होता तुम हो ना फैक्टरी समालने के लिए जीवा जी साब मंदर ले चलो ठीके साब पर मंदर क्यो गीता को फोन किया था वो वही है मैं उसे जरा सर्प्राइज देना चाहता हूं साबजी कौन से मंदर जाना आए जो रास्ते में है अले ये तुने क्या है जीवा साबजी इसे नहीं होता है तमाशने करें का नग्रों MA mother जाके बोदून ना पाइड जगड़ा करता है जादा के दिखाता है अरे सुनुन तुम कहा ही हाटे भेवी आज नहीं है कि आप अधा जीवा बस चलो जड़ा जब चलो राइब करो जीवा एजीवा पात कर रहा है जिवा लभी कि अच्छ नुए कर दो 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 मुष्रा falling कीता! है कीता यह सब क्या है? एक मिनट एक मिनट यह त्योहार है, suivre। मेला लगा है बहुत अचे ещё आρηं, एक फोटो लघो शिरू करो यह प्रभू, यह प्रभू हात राओ तुम्हें पता है ना मुझे सब वेकल पसंद नहीं फिर भी क्या सौरी, फोन दो मुझे, फोटो Oops DELETE करो मुझे तो अपना फोन देरे होया नही, फोन दो मुझे पास पास बता ना, पीछाटो Hack of तुम्हारे फोन में इस सब फोटोज कैसे आई कब खीजी तुमने मेरी ये फोटोस, तुम्हारे फोल में मेरी फोटोस क्यू है, ऐसे ही खीजी दिया, बस वैसे ही तुमने मेरी फोटोस रखी है, तो क्या, तुम मुझसे प्यार करने लगे हो, अरे रे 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 रे, तुमें दोस्ते दोस्ते कोलकर मेरे साथ धोगा किया है, चीड़, चीड़, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, दोस्ती-दोस्ती कहकर मेरे साथ धूगा क्यों किया मुझे तुम से ऐसी उमिद बिल्कुल लें थी चोओ मत मुझे, ज़ो रहाँ, ज़ो ऒार ठार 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 스ीजे उमिभे कि आ लुम आ कि इन आ झाल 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 गीता गीता तुम घबराओ मत इस दर्की को कुछ नहीं होगा इसकी फिक्रतों मत करो तुम जाओ जाकर उन राक्षासों को खतम करो तुम जाओ प्रूख इस दर्की करो तुम जाओ पुर्णोय नञिए दो जान समय काम पूल्जविस दियुद पूल्भ नमी आशाडब निने दिए टो जो जाब जार जार जान समय काम अखे लागा जाल वहीं कर दो जाया है वो स्वेखन काम एम नगार प्रणोय काम यूह बसी हुखएब फब लगारली सीर्ड लगार, थे रसमाना इब भोल, हुषभा जो ना रालावमार, उतक्सों हो और नंवा族版 केamट! न आ औरे डिरां, आ सोसां के दोने हो और नंवा हेई! कर दो की की लगटार, आपने की लेफिए, मुझा आपना की लेफिए, कर दो सन्वापनी लेफिए! क्ने खेंसे की लेफिए, क्ने खेंसे के लेफिए! प्रोंतुब कर दूPI पतまぁ हम झेका15 काछिश सेخploy बेगाSoM झाल प्रोना झालब झेंड़ झालब झाल झेड़ झालब कैसी झालब झाल जब रावण ने सीता को चुछ हुआ था तब श्रीराम वहा नहीं थे इसी ये उस दिन रावन जिन्दा बच गयाता है तू ने सीता को राम के सामने था है भाव रुक जाओ दो के बास तो हो ही तू और क्या किसी के हग तयारे भी बन जाओगे this movie is encoded by Dr. Star she's okay now, you can take her thank you doctor, welcome फोन तो उठाले फोन तो उठाले फोन तो उठाले फोन तो जाओ ठीक है हाई पापा क्या बात है पापा आज आप थोड़े डिस्टर्ब लग रहे हैं ऐसा कुछ नहीं पिटा पापा क्या बात है अज यूजवल आई यूशॉर बस काम की वज़े से वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ बता दूगा अच्छा राम मुझे बता रहा था कि तुमने दो दिनों से कुछ भी निखाया है ऐसे क्या बात हो गई बता तो बेटा कुछ नहीं पापा बस थोड़े सी ओफिस के टेंशन है आर यूशॉर या भगवान हमें रोज खाना तो देता है पर बीबी ये फैसला करती है कि बिरियानी खानी है की घास फूस इसलिए कभी भी बीबी को नाराज मत करना अगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं अपनी बीबी को कंट्रोल कर पाया ना तो मैं तुम्हें शेर की खाल वाला कोट तोहफे में दे दूँगा अपनी नाराज बीबी को मनाना कैसे है ये मेरे काम की चीज है अगर आप अच्छे से तयार होकर परफ्यूम्स लगा कर जाकर उसे गले लगा कर किस करोगे तो उसका गुस्सा छूम मनतर हो जाएगा अरे वाँ वाँ क्या एडिया है अरे सुनो क्या है साब मालकिन कहा है अरे वो तो दो साल पहले ही मर गई ना साब अच्छा सेलेरी मिल गई इसलिए तुम्हें मजाग सूज रहा है किया मैं अपनी बीबी की बार में पूछ रहा हूँ वो तो दो घंटे से घर में ही नहीं है ना कहा गई है चछ पर मजाग मजाग करना जरा बन करो नहीं तो एक मिनिट मैं घर से भार निकाल दूँगा है हस क्यों रही हो मैं तो पहले से इच बार हूँ ना साब पंच लंच टाइम पर आना बताता हूं तुझे बेबी आज मैं तुम्हें एक प्यारा सा बेबी दूँगा बेबी पाफ्यूम कैसा लगा अच्छे खुश्बू है ना इसकी तुम यहां हो तो फिर यह कौन है मुझे पता था कि तुम ही हो पता था उसके बाद भी गले लगाया मेरा वो मतलब नहीं था शादी में फेरे मेरे साथ लिये तुमने और मेरे गैर मजुद्गी में यहां रोमांस करते फिरते हो बेबी चिल बेबी मैं तो एक दम तरो ताजा दो हजार उपे का नोट हूँ यह बैन हुए एक हजार के नोट को क्यो छूँँगा सही का न क्या बोलो अरे माजी इन सब की क्या जरूरत थी तुम किसानों की भूख का कितना खयाल रखते हो हम सब के लिए कितनी महनत कर रहे हो तो हम तुमें खाना नहीं खिला सकते क्या बेटा तो सब को खिलाओ ना लो बेटा लो गीता मेरी बात मानले आर्या को फुन कर ले कर ले ना गीता आर्या गीता रोकियो रही हो तुम पापा कितना बेठीक नहीं है क्या हुआ क्या हुआ अर्य बस बस दोस्त यहीं रोक दो अरे बस बस दोस्त यहीं रोक दो आर्या कहां जा रहे हो तुम मैं तो अपने घर जा रहा हूँ क्या तुम साथ नहीं होगे मैं आया तो शायद वो गलत सोच लेंगे, तुम जाओ ना कुछ नहीं सोचेंगे वो, तुम तु मेरे दोस्त हो ना फिर से इसका दोस्ती का राख शुरू हो गया बोलो दोस्त हो, दोस्त दोस्त, सिर्फ दोस्त अच्छा चल निकल बेटा बाई पापा, ये सब कैसे हुआ कुछ खास नहीं बेटा, बस बीपी लो होने के वज़े से बेहोश हो गया था बेबी, डोन्ट फ्राइ, क्राइ, आइनो गीता हाँ तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे पापा बीमार है वो दादी मुझे लगा डॉटल का खिला-खिला फेस देखकर इसके पापा एकदम ठीक हो जाएंगे इसलिए मैंने फोन कर दिया था लुक एट हिम, हाव शाइनिंग अच्छा, पर तुम्हाई कैसे दीदी, क्या कुछ रही है क्या फरक पड़ता है कि वो कैसे आई हो, बस आ तो गई है न पापा, आपने का था न, लू बी भी हुआ है ये क्यासे हुआ पिछले कुछ दिनों से जीजा जी बहुत परिशान है जब से बैंगलूरू से आए हैं, तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे क्या हुआ पापा, बताईए मुझे दरसल बेटा, अउता, डरने की बात नहीं है भाई साथ थोड़ा ठक गए है कुछ दिन आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे अरे, तुम लोगों ने यहां भीड क्यों लगा रिखिये क्यों खड़े हो यहां पर, जाओ, जाकर अपना अपना काम करो ना, जाओ तु जिन्ता मत कर बेटा तु जा बेटा, जाकर आराम कर जाओ, जाकर बेटा, जाकर आराम कर दू। ब्रो तो ये भी नहीं पुछेगा कि ये सब कैसे हुआ पत्नी हाइवे पर पती के साथ बाइट पे जा रही थी और गिर गई बेचारी कितनी चोट लगी होगी उसे अरे उसे पुछ हुआ होगा तो उसका पती उसे देख लेगा तुम मुझे देखना भाई मेरी आलग तो इस घर में खराब गाड़ी की तरह हो चुकी है तो अभी भी भी नहीं पुछेगा कि ये सब कैसे हुआ अगर मैंने पूछा तो तो अपनी इज़त बचाने के लिए जूट बोलेगा कि बातरूम में गर गया है नहीं मैं तुझे सब सच बताऊंगा तो बता मेरी बीवी ने मुझे मारा क्या बोल रहा यार तेरी बीवी में इतनी ताकत आई कहां से उसने अकेले नहीं मारा उसने तो सिर्फ मेरा थोबड़ा भी गाड़ा है अरे दिखा तो मेरी नौकरानी ने मारा मुझे इतने बुरे दिन आगे नौकरानी से पिट रहा है तू मैंने उसे अपनी बीवी समझकर गल्दी से गले लगा लिए तू भी ना गले लगाने के बाद भी पता नहीं चला कि तेरी नौकरानी है या तेरी बीवी है लगा तो था पर मैंने सुचा शायद मेरी बीवी सुधर गई है और उसने अभी मुझे गले लगा लिए ने ने तुझे अज़े नहीं सुधरेगा मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ भाबी मैंने जुनाए कि आपकी नौकरानी बहुत सुधर है या अपना पती बदल लीजे या आपकी नौकरानी अरे मेरे किताब कहां गई कहां जा रही हो बैंगलूरू जा रहे हूँ मैं तुम्हारे पापा तुम्हारे ये लड़का ढून रहे हैं मैं उसी से शादी करूँगी जो लड़का पापा को पसंद आएगा वैसे एक बात कहूँ आपसे आप अपने लिए भी एक लड़का ढून लो बतमाश है रहे है रहे है बाइए बाइए तुम्हारे तो एक्जाम्स है ना होस्टल में पढ़ाई करने के बजाए तुम्हें मंदिर में क्यों लेकर आई हो ओहो इतना भी नहीं पता तुम्हें एक्जाम में पास होने के लिए भगवान को तुम मनाना ही पड़ेगा ना हाँ अब एक और मंदिल बस यह आखरी है चलो गीता चाहिए तुम ठक गई हो क्या तुम रोक यो रही हो मुझे ये सीडिया चड़ने की हिक मत तहिए मैं फेल जाओंगी मेरे प्राथ ना दूरी रह जाएगी मैं फेल जाओंगी मैं फेल जाओंगी एगीता ये देखा पूरे मन से भगवान को याद करो ये दिया बुझना नहीं चाहिए क्यों तुम प्रार्थना तो करो मैं बताता हूं हे प्रभू हे प्रभू दिया बुझने मत देना प्लीज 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 अरे यह नहीं पुझा सरस्वदी देवी की पुझा करने से कलां साइन्टिस नहीं बना लक्षमी माता की पुझा करने से अंभानी अमीर नहीं बना मैं कुछ समझे नहीं मैंने हाथों से इस ढखाये कोशिश और ये दिया बिना मुझे जलता रहा ये मेरी कोशिश का एक फल है थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ेगी न सब कुछ भगवान पर छोड़ेंगे तो वो बेचारा कितना कुछ करेगा हम बिना कोई कोशिश करे भगवान पर सब कुछ छोड़ दे तो क्या भगवान भी हमें वो चीज़ देगा देखो गीता तुम पढ़ो जितना आता है उतने में एक्जाम लिख दो फिर बाकी सब भगवान पर छोड़ दो मुझे होस्टिल जा रहा है लेकिन क्यों? जल्दी से होस्टिल ले चलो क्या हो आगीता? मैंने कुछ गलत कह दिया मुझे पढ़ाई करने क्या हो इँ दो जाफ सब दो बहा है क्या है मिस्टर शंकर कोर्ट में नोटिस बेजाए आपको अरेस्ट किया जाता है इतने भोले बनने का नाटक मत करो इस जगा पर केमिकल फैक्टरी बनाने के लिए तुमने इन किसानों की जमीन को हत्याने का प्लैन बनाया तुम्हारी ही कमपनी की साइन की वुई फाइल है मेरे पास जिसमें लिखा है कि इस जगा पर केमिकल फैक्टरी बनेगी जान बोज़कर ही तुमने गंदा माल इस्तेमाल किया डैम की दिवार को गिराना तुमारी चाल थी तुमने किसानों की जिंदगी बर्बाद कर दी है सहब जी हमें लगा आप हमारे भगवान है आप हमसद की जिंदगी बचाने आए है इसलिए आप पर विश्वास करके ये सारी जमीन आपको दे दी एक बार भी हमने नहीं सोचा लेकिन आप थे हमारे साथ धोखा किया है जेस मिट्टे के हमारे पुरवज उने पूझा की जो जमीन हमें अपनी चान से भी प्यारी आपने हमें पानी और हरी जमीन का सपना दिखाया आपने हमारे जिंदगी बरबाद की आप कभी सुखी नहीं रहोगे बरबाद हो जाओगे जैसे हम बरबाद हो रहे हैं तुम भी हो जाओगे तुम्हारा कभी बना नहीं होगा झाल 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 मलोओे झाल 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 क्या किया इसने क्या किया तुने सच सच बता ये कुछ नहीं बोलेंगे सर इन्होंने साब के साथ धोखा किया है धोखे बाज आई ये इंसान मैं आपको बताता हूँ सचाई क्या है दरसल हुआ क्या था बताता हूँ मैं द कर दो गखी का तुने ये बताता हूँ थरूँ जरूँ नजा आए जए हुआ हुआ है बोल बता हमें सच क्या है पैसे हो के लाज़च मैं मुझसे गवती हो गई मैंने पुलिस और उस वकिल का साथ दिया मुझे माफ कर दीजिये अरे पापी अरे पापी बारो बुचाए बारो अगर पैसे ही कमाने हैं न तो मेरे पापा का बिजनस बहुत बड़ा है सिर्फ किसानों की भलाई करने के लिए ताकि पूरे साल फसल उगाने में उन्हें पानी की कमी महसूस ना हो सिर्फ मेरे वादे को पूरा करने के लिए मुझसे एक भी सवाल किये बिना वो ये डैम बनाने के लिए तैयार हो गए बिना प्रॉफिट की परवा किये उन्होंने अपना पैसा इसमें लगाया आप लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए आपकी खोई हुई जमीन की भरपाई करने के लिए जिस इनसान ने अपनी जमीन भी आपके नाम कर दी वो महान इनसान मेरे पापा है और आप लोग इन्हें धोके बास कह रहे थे ना ये आप लोगों के साथ कभी धोका नहीं करेंगे अरे ये तो आप के लिए अपनी जान भी दे देंगे चाहे इने कितनी भी बेज़दी बरदाश्ट क्यों न करनी पड़े अपनी आखरी सास तक किसानों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे अमीर होने के बावजूद मेहनत का मोल समझने वाले देवता जैसे इनसान मेरे पापा है एड़ोकेट कुलकर्णी को फोन करो इन लेगल इशिस को वही एंडर करेंगे हमारे जैसी कंपनीज के लिए इस तरह की लीगल प्रॉब्लम्स फेस करना तो आम बात है सर मेरा फोन दिसकनेक किया अभी बताती हूँ हम इस सेरे का डान प्रॉजेक्ट पहली पर बना रहे हैं पर हमने किसानों से उनकी जमीन लेगल ही खरी दी थी फिर समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें प्रॉब्लम क्या है मेरे ख्याल से इसके पीछे किसी मिनिस्टर का हख लगता है अभी हम राजनीती के बार में बात ना करें तो ही अच्छा है फिलाल हमारा ध्यार इस बात समझा चाहिए है कि हम अपने इस दाम को कहते हैं पुछ जोगी नहीं कि बात क्या ये प्रोजेक्ट हमारी कंपनी के बहुत प्रस्टीजिस है बहुत करते करते फोन कार दिया अभी बताती हूँ इस तरह का कोई डाम का प्रोजेक्ट हम लोग पहली बार ही बना रहे हैं पर हमें ये प्रोजेक्ट बहुत चल पूरा करना है आ रहे हो और पापा फोन उठानो सॉरी क्या बात है चिल्ला क्यों रहे हो तुम अच्छा ठीक है क्या बात है मैं होस्टल में हूँ यहां आजाओ जल्दी आओ आने दोसे मैं बताती हूँ हाँ क्या है अरे हलो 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 मैं हूँ बेटा पापा अगर तुम इस वक्त बिजी हो तो मैं बाद में फोन करूँ बात क्या है पापा कुछ खास नहीं बेटा बात यह है कि हम तुम्हारी शादी अपने एक खास रिष्टेदार से करना चाहरे है मैंने तुमसे तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था कुछ बोल नहीं गई बेटा पापा शादी हाँ अगर तुम्हारी मर्जी हो तो ही पापा मुझे थोड़ा सोचने के लिए वक्त दीजिए मैं आपको फोन करती हूँ ठीक है बेटा अच्छी बात उसे थोड़ा सोचने के लिए वक्त जाहिए मैं उससे बात कर लूगा ठीक है भाई साब अच्छी बात है विशू क्या बात है इतने गुस्से में क्यों पूछ रहे हो अब क्या कह दिया मैंने इतना ही पुछना हो क्यों बुलाया है कुछ नहीं क्या कुछ नहीं मैं पापा के साथ एक जरूरी मीटिंग में था उसे छोड़ कर आ रहा हूँ मैं अच्छा तो तुम्हारे पापा मुझसे जादा इंपोर्टन्ट हो गए ए क्या बखवास कर रही हो तुम्हारे पापा इंपोर्टन्ट हो सकते है वैसे मेरे पापा मेरे लिए इंपोर्टन्ट है देखो मेरे पापा के बाद में कुछ मत बोलो तुम्हारे पापा अलग है मेरे पापा अलग है पागलो जैसी बाते करती हो तुम मैं पागलो जैसी बाते कर रही हूँ तुम मुझे पागल कह रहे हो ठीक है, भूल जा, मैं आ गया हूँ न, क्या बात है बोलो ऐसे ही ऐसे ही मतलब? ऐसे ही मतलब ऐसे ही तुमने मुझे बिना वज़े यहां बुलाया है क्या? अब बताओ न, बात क्या है? बात ही है कि मैं घर जा रही हूँ क्यों? उन्हें लड़का ढूण लिया है इसलिए तो तुमने हां कह दिये क्यों? हां नहीं बोलनी चाहिए थी तुम हां कैसे कह सकती हो? अपने पापा की पसंद तो मैं ना कैसे कर दूँ तुम कौन होते हो मुझे यह बताने वाले कि मुझे क्या करना चाहिए? मैं कौन हो? जब तुम्हारा यहां कोई नहीं था तब तुम्हारा जिसने साथ दिया था ना वो हूँ मैं अपने दिल से पूछ कर देखो तुम्हें जहां कहीं जाना था तुम्हारा खैल रखने जो आया था ना जिसकी मत मारी गई थी वो हूँ मैं सही कह रहे हूं मैं कौन हूँ हमारे बीच बस दोस्ती थी और कुछ नहीं देखो कीता तुम कोई बच्ची नहीं हो मैं और तुम दोनों जानते हैं हमारे बीच क्या था हम दोनों के बीच क्या है बोलो बताओ क्या है तो क्या हम दोस्त नहीं है लो फिर से शुरू हो गया दोस्ती का नाटक तुमने मुझे दोस्ती के नाम पर धोका दिया तुम दोके बाज हो, you are a cheetah एई, इंसल्ट करोगी मेरी मजाब उड़ाओगे मेरा, परिशान करना है मुझे मुझे पता है उस दिन जब बाइक पे मैंने तुम्हारे कंधे पर हात रखा था और exam hall के बाहर सब के सामने समær ग्ले लगाया था इसलिए तुम्हें यह बोल रहे हो थी मुझे ने पता था कि तुम्हारी सोच इतने छोटी है बस, छोटी सोच मेरी नहीं तुम्हारी है मेरे दिल में कुछ और और जुबान पे कुछ और ऐसा नहीं है मेरे दिल की बात तुम अब सुनो मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ आई लव यू शौक लग या इतनी हैरान मत हो आई लव यू बोलने के बस दस सेकंड बात मैं तुम से ये कह रहा हूँ कि मुझे तुम बिल्कुल पसंद नहीं हो येस येस आई हेट यू आई हेट यू क्योंकि जानती हो तुम जैसी पागल लड़की के साथ रहा ना तो मैं भी पागल हो जाओंगा भगवान का शुकर है कि मैं बज गया जो तुम से शादी करेगा ना जिन्दगी बरबाद हो जाएगी उसकी एए क्या कहा बरबाद तुमारी तरह कोई एरा गेरा नहीं होगा बहुत खास होगा अच्छा मेरे पापा मेरी शादी किसी राजकुमार से करेंगे देखते हैं कि तुम कितना खुश रह पाती हो उस राजकुमार से शादी करके जितनी खुशी तुम्हें राजकुमारी बनाकर मैं देने वाला था उतना कोई और नहीं दे सकता तुम भी देख लोगी पापा हाँ बोलो बेटा मैं शादी के लिए तयार हूँ तुम तयार हूँ? पर तुमने तो सोचने के लिए वक्त मागा था मैं यह सोचने के बाद ही बोल रही हूँ पापा मैं शादी के लिए तयार हूँ बेटा, तुने अच्छी तरह से सोच लिया है ना, तु तयार है ना हाँ पापा, मैं तयार हूँ अच्छी बात है मैं घर आ रही हूँ हाँ ठीक है, गड़ी भीज़ देता हूँ जोती, गीता दे शादी के लिए हाँ कर दिये तु गल्दी कर रही है, गुससे में लिया हुआ फैसला कभी ठीक नहीं होता तो बात में पच्छताएगी अर्या से अच्छा लड़का तुझे जिंदेगी में कभी नहीं मिलेगा देख, मुझे पता है कि तु आर्या से प्यार करती है और जिससे तो प्यार करती है उससे दूर जाके तुछ भी हासल नहीं होगा, गीता गीता, अपने इस एगो के चकर में न, तेरे दिल में चुआ रहे है किरे प्यार है, उसे मत मार प्लीज गीता, मत जा यार गीता मैं अपने पापा की मर्जी से ही शादी करूगी उनकी खिलाफ नहीं गीता गीता आजा बेटा पापा आजा बेटा मैं ठक गई हूँ थोड़ी देर आराम कर लूँ अच्छे बात है जाओ साहाब आजा क्या हूँ आ रहा हूँ वो कौन है जी साहब भाई साहब पापा आर्या कौन है विटी मेरा दोस्त है पापा बिल्कुल नहीं उससे दोस्ती तोड़ दो क्यों पापा कुछ साल पहले हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे एक दूसरे में जान बस्ती थी बहुत अख्षे शंकर अभी तुमारी करियर की शुरुआत है और तुमें सरकार से इतना बड़ा प्रजेक्ट मिला कॉंगरिचुलेशन्स थैंक्यू रेमिश मेरा तोस्त इंजीनियर बन गया खा खा मिठाई खा मसब बैंगलूरू छोड़ कर वापस आजा मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है जो मेरा है वो तेरा ही तो है आजा हम साथ में खुशी-खुशी रहेंगे या मेरी जिंदगी में और मेरी पढ़ाई में तुमने बहुत मदद की है लेकिन अब अगर में कुछ नहीं बन भाया तो मुझे लगेगा ये तुम्हारी बेज़ती है इसलिए मुझे लगता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए बैंगलूर में जाकर कोशिश करनी चाहिए बदमाश, काम के लिए रुक रहा है या फिर कुछ और अरे या ऐसे कोई बात नहीं है देख रही हो न मा तेरे लिए लड़की भी मैं ही डूढ़ूंगा और शादी भी मैं ही कराऊंगा वादाकर देखा न मा तुम दोनों ही मेरे बेटे हो ये हुकम जारता है तो तुम भी जारो इधर तू मुझसे दूर जा रहा है और उधर मेरी बेहन मीरा भी मुझसे दूर है तो तू फिर से शुरू हो गया देख रही है न भावी देखो तुम दोनों भाई बेहन को मैं भला क्यों दूर करूंगा मीरा मेडिकल की पढ़ाही करना चाहती थी तो उसने तैयारी की मेरिट लिस्ट में उसका नाम भी आया मैंने उसे पढ़ने दिया गलत क्या दिया मैं बच्पन में बीरा की बगएर कभी नहीं रहा क्योंकि तू बैंगलूरू में है इसलिए तुस पर विश्वास करके ही मैंने उसे वहां बेजा है तू बिल्कुल फिकर मत कर उसके जिम्हदारी मेरी है मेरा प्यार सच्चा है और मैं तुम्हे बहुत चाहती हूँ सच में मैंने ये फैसला बिल्कुल भी जल्दबाजी में नहीं किया मैं सोच समझ कर ही तुम्हें ये बात बता रही हूँ मैं कल ही इस बारे में बात कर लिता हूँ भाईया को अभी कुछ मत बताना, मेरे एक्जाम सो चाने दो, तुम्हें तो बताई है न, उन्हें कितनी जल्दी गुसा आजाता है, अगर वो नहीं मानें, तो मेरी बढ़ाई बंद करवा देंगी और मुझे सबरतस्ती घर वापस लेकर चले जाएंगे चीक है, कल मैं किसी ज़रूरी काम से हैदरा बाद जा रहा हूँ, वापस लोटने में कुछ दिन तो लग जाएंगे, अपना ख्याल रखना देर गाईश मान भाव क्या हुआ, आज के दिन भी इतने उदास है मेरा की बहुत यादा रही है मुझे, उसके बिना हर तेवहार, बिल्कुल फीका लगता है पढ़ाई करने बाहर गई है तो हब इतने परेशान है, जब शादी करके चली जाएगी तो क्या हाल होगा आपका क्या मतलब है आपका, शादी नहीं करवाएंगे उसकी करूंगा ना, बिल्कुल करूंगा, पर उसके लिए अपने ही गाउं का, अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूंगा ताकि मीरा, शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे कहां से दुढ़ेंगे ऐसा लड़का आप, क्यों हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है तनका पूरी चाही तो इह मंदरी से काम किया कर, ये कौन सा तरीका अपने माली को लूटता है गया आओ विश्वा, ये परवरी के अकाउंट्स की किताबे हैं आप ही देख लीजिए, इनका मन तो आज भी मीरा के ही पास है परिवर आप देख तो लेती माली कि तुमने चेक कर लिया ना विश्वा आँ चेक कर लिया, तुम पर हमें पूरा भरोसा है, जाओ जी साब, मैं चलता हूँ जोती, कौन है पॉन पर? मीरा, हाँ, बात करवा मीरा, हाँ भया, मैं ही हूँ, कैसे हैं आप सब? हम सब तो ठीक है, पर तू तो हमें बिल्कुल भोली ही गई कितने महीनी हो गए तुझे देखे परसों में तुस्से मिलने बैंगलोरू आ रहा हूँ अब मत आये भया, पर क्यों? फिलहार मैं बैंगलोरू में नहीं हूँ तो फिर? मैं बाहर क्यांप में हूँ भया फिर तू हम सब से मिलने कब आएगी मीरा? क्यांप की वज़े से एक चगे से दूसरी चगे जाना पड़ता है भया पक्का नहीं बता पाऊंगी कि कब आऊंगी इसके खत्म होने में तीन-चार महीने और लग जाएंगे क्या कहा? तीन-चार महीने और? हाँ भया, एक बार खत्म हो जाएं तो मैं सीधा आपके पास घर ही आ जाओंगी भया अच्छा ठीक है, फोन करके हाल चल बताती रहना जी भया मेरा, कॉंग्रेटुलेशन्स, मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी तुम्हारी, तीसरा महीना चल रहा है तुम्हें यजमान, लड़के का नाम अभी है, डॉक्टर, आपके परिवार के लिए अतियुत्तम सही हो है क्या चल रहा है यहां? देखिए न, मीरा की और इस लड़के की कुंडली बिलकुल मिला है मीरा की कुंडली मिलाने के लिए तुमसे किसने गा? डॉक्टर है वो किसने बताया? इसने? पण्डी जी, उठीए, उठीए यहां से, ले जाईए यह सब परियो? लड़का अच्छा है कुछ भी हो जाए, मैं अपनी बहन की शादी बाहर के लड़के से हर्गिस देखने करूगा मुझ डॉक्टर है चाहे कोई भी हो, मुझे इमांदार और मेहंती लड़का इसी गाउं से चाहिए अब आपको इतना इमांदा लड़का कहां से मिलेगा? मिलकुल मिलेगा, मैं उसे ढूट के खोपरी की कमाई की पैसे गिन लीजे न अभी नहीं विश्वा, तब जाओ अब बस करो इस घर के लिए तुमने बहुत काम कर लिया साब कोई गलती होगे तो माफ कर देना कल से काम पर मताना बगवान के लिए मुझे ऐसा मत बोलिये साब आप मुझे लात मार के बाहर निकाल दीजी मैं फिर भी इस घर को छोड़ूँगा नहीं साब मैं आपका नौकर बन के रहूँगा विश्वा ऐसा मत कहो आज से तुम इस घर के नौकर नहीं परिवार के सदस से हो मैं कुछ समझा नहीं तुम्हारी और मीरा की शादी हमने तै कर दी है अलाज साब जी हाँ विश्वा मा विश्वा हमारे सामने पला बढ़ा है और हमारी मीरा के लिए इस से बेहतर लड़का नहीं मिलेगा गले लग जाओ भाई अच्छो होगा अगर आप जादी से पहले अगर एक बार मीरा से बात कर ले तो नहीं रे वो खलत होगा वो क्यों भाई जब नसीमा ने अपने पूरे परिवार के सामने जब आप उसे मिले हो भाई भाई भावी तो हशल में आहीं ही नहीं क्या मतलब इस वक्ट वो हशल में नहीं है तो कहा गही है कहां जा सकती है वो कहां गही हो ही जा के दी गठो में को न आए है हाँ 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 है है येकर हाँ मिया विश्वा? तुम यहां लेजे? यह सब क्या है? यह बात मेरे बाईया को मत बताना विश्वा फ्लीज मत बताना बाईया, रजिस्टेशन कल सुबा दस मजे की लगन उसके बारे में तुमने विश्वा, क्या हुआ? बात क्या है? शाब जी, मीरा मीरा? शंकर शंकर? वो दो रो भाग ऐसा भी मेरा मेरी बहन है वो ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मेरा शरम से सर चुप जाए शंकर मेरा जिकरी दोस्त है वो मुझे तोखा नहीं देगा कभी नहीं मुझे बहुत जो आठान है अगर आपको घ्लत लगता है तो मेरी जिप कारते जीअब साबजी मेरा प्रेकिनेंट है माँ चागा चागा मैं जट वो लो ऑग उसने हमें दोखा दिया दोखा दिया उसने मीरा प्रेगनेंट है मीरा आपको पता नहीं उसने शंकर से शादी कर ली है क्या सुन रहा हूं सुन रहा हूं मैं अपने किये हुए वादे को पूरे नहीं कर सका मुझे माफ कर दे विश्वा आप क्यो माफी मांग रहे हैं साब आपके तो कोई गलती नहीं है चाहिए जो कुछ भी हो जाए मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओगा मैं अभी भी आपसे कह रहा हूं मैं आपकी बेहन से शादी करूँगा ये तुम क्या कह रहे है विश्वा अगर आप हाँ कहें तो मैं आपकी बेहन जोती से शादी करने के लिए तयार हूं इसे कहते हैं सच्चा दोस्त क्या हमारा परिवार एक दोखे बाज के साथ रिष्टा रखेगा अब इतक मैंने तेरी हर बात मानी है पर इस बार तुझे मेरी बात माननी होगी मेरी बात मान तुझे भूल जा गीता क्या तो आरिया से प्यार करती है अगर उससे प्यार करती है तो किसी और इनसान से शादी मत करना बेटा तुने अभी हा कह दिया पर सारी तयारिया हो जाने के बाद उन्हीं शर्मिता करके चली मत जाना सब के सामने उनका सिर चुक जाएगा गीता बस मा बच्पन से उन्होंने मेरे लिए प्यार का एक महल बनाया और उस महल की मुझे राजकुमारी बना कर रखा वो दोस राजकुमारी के सामने नौकर बने रहे मैंने पूरी जिन्दगी जिस चीज़ पर हाथ रखा वो मुझे ला कर दी उन्होंने हमेशा अपनी बेटी की खुशी में ही अपनी खुशी ढूणढी जिसके बास प्यार करने वाला इतना अच्छा पिता हो उन्हें मैं दोखा कैसे दे सकती हूँ और वो भी अपने प्यार के लिए मा वो मेरे पापा ही है जिनोंने मुझे तब से प्यार किया जब मैं शाय ठीक से पापा भोलना भी नहीं जानती थी में जीने का कोई मतलब नहीं अगर मैंने अपने पापा की दिल को चोड़ पहुचाए मैंने पहले भी कहा था आप भी कह रहे हो मैं अपने पापा की पसंद के लड़के से ही शादी करूँगी उसके अलावा किसी से नहीं करूँगी मा दादी, अब हमेशा मुझसे कहती थी न कि मेरा पती एक राजकुमार होगा में कुछ श्री राम की तरह है न वो सब जूट है कोई चन्म से ही राजकुमार या श्री राम नहीं बनता है दादी वो श्री राम है या नहीं इस बात का पता चलेगा कि वो अपनी बीवी को कैसे रखता है जिन्दगी में जरूरी नहीं हम जो चाहें वो हमें मिल जाए अपने प्यार करने वालों के लिए कुर्बानी देना ही जिन्दगी है कोगीदा के बार में कैसे पता चला आरिया इतने सालों तक मैंने तुमसे एक बात चुपा कर रखी लेकिन अब उसे बताने का वक्त आ गया अब दिखने रहे है धिकने आरिया आप जाए अब जाए इस्टा का यह दिखने रहे है गेता पहले जिसने हमें दोका दिया था ना आज उसने और उसके बेटे ने मिलकर किटनेप कर लिया है भाई साब कहां पर है वो बैए कहां है तू कहां निकल कहां है बज इसे कहां है पर भात है जैजिस कहुछ सबस्चके कहां ही कि अजाए अाँ चुहुआ बाँ ज्राइएएफ। तेना डिशो प्रेस अाँ तेना भुआ अवोगुआ अवोगूगुष टर्णात अवोगुआ शुआ अवेक और खुआ अटने हाव से निए झाल है अटने कर अंग ये पर झाल है पर झाल है पर फ्टना यो तो पर टीरित का ये कर दो बज़ाऊ बना को झाल जो झाल झाल क्या आप थक गए आपको एक बात बता आपकी बेटी गीता को मैंने किडनात नहीं किया आपको देख लेशे आपको एक गए आप चौक क्यों गए उन्होंने ये फैसला किया और उन्हें सच का पता चल गया आपको वो सच नहीं जानना जो किसी को नहीं पता इरा प्याड सच्चा है ये सच है कि मैं शंकर को बहुत चाहती हूँ भाईया शंकर? जी भाईया इनका नाम और आपका नाम एक ही है शंकर डॉक्तर शंकर मैया, एकाउंट्स तो मैच ही नहीं हो रहे है मुझे डर है कही हम पकड़े ना जाएं अरे रुक जा, मैं बताता हूँ कि अकाउंट्स कैसे बराबर करने हैं शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे हैं कहां से धूनेंगे आप ऐसा लड़का? हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है क्या? ए, रहेश, तनका पूरी चाहिए तो एमानदारी से काम किया कर अपने माली को लूटने चला ये कौन से तरीका है? ये फरवरी की अकाउंट्स की किताबे हैं विश्वा हमें तुम्हारे उपर पूरा बरुस है, जाओ क्या कहा? तीन-चार महीने और? जी भाईया ठीक है मीरा, फोन करके हलचाल बताती रहना जी भाईया मीरा, कॉंग्रिचूलेशन्स अब क्या करेंगे? मुझे ये बच्चा चाहिए हलो? हलो? मीरा है क्या? हाँ है, एक मिनेच उसे बलाती हूँ हलो भाईया क्या हुआ? इतने दिनों तक तुमने मुझे फोन नहीं किया? माईया, वो ऐसे ही वैसे ही? सब ठीक तो है न? जी भाईया कोई परिशानी हो तो? माईया, आप आराम से काम ख़द्म करके आईए यहाँ सब कुछ ठीक है ठीक है वो जरूर कुछ परिशानी में है और मुझे से चुपा रही है भाई, कोपरा का पैसा कितना रखू मैं? कुछ भी हो जाए मैं अपनी बहन की शादी बाहर वाले से नहीं करूँगा तु बस देखता चा मैं बूरी कहानी ही बगल दूँगा बिलकुल मिलेगा, मैं उसे ढूपके खोपरे की कवाई के पैसे है, गिन लीजिए न मेरी बहन मीरा की शादी तुमसे होगी गले लग जो मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे पहले नर्सिमा से बात करनी जही थी भाईया पर अभी तुम चुपराऊ मीरा तुम दोनो इसी वक्त मेरे साथ गाउँ चल रहे हो भाई भावी दोजल में हाई नहीं देख तो आटा में कौन आया है एए एए विश्वाह यह सब क्या है भगवान के लिए ये बाद बहुत को मतब दो हो